Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम legend of dragon king series को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, जिंगलांग सोच रही होती है कि तुम्हारी इतनी हिम्मत, तुम अभी हंस रहे हो, ये क्लियरली ऐसा है कि तुम मेरे को चिढ़ा रहे हो, दिखाते हो मैं तुम्हें कैसे खत्म करती हूँ आज। तो एपिसोड नंबर 63 की स्टार्टिंग होती है। ऐसे अनाउंसमेंट हो जाती है कि जो मैच है उसे स्टार्ट करते हैं। तो जॉनी जल्दी से मूव करके आ रहा होता है, उसने अपने हाथ को गोल्डन ड्रैगन क्लो में कन्वर्ट कर लिया होता है। जिंगलांग बोल रही थी पर्पल, तो इसके पास थाउजेंड ईयर साउल रिंग है। वो सोच रही होती है ऐसा लग रहा है कि इसकी फिजिकल स्ट्रेंथ जरा भी कम नहीं है और इसकी स्पिरिचुअल स्ट्रेंथ भी वीक नहीं होगी, वरना ये एक थाउजेंड ईयर साउल रिंग को कैसे रख सकता है। ऐसा लग रहा है कि ये ज्यादा टैलेंटेड है जितना मैंने सोचा था। वो अपनी स्वॉर्ड को रिलीज कर, मतलब अपनी साउल स्किल को यूज करती है, जिससे उसके हाथ में एक स्वॉर्ड आ जाती है। बच्चे बोल रहे होते हैं क्या ये एक्सकैलिबर स्वॉर्ड है? एक छोटे से बच्चे ने कैसे इतने ज्यादा हाई लेवल यूनिटी को पा लिया है स्वॉर्ड के साथ। जिसे बोल रहा होता है इसके पास सिर्फ दो हंड्रेड ईयर साउल रिंग्स हैं। जैसे इसने अपनी मार्शल सोल को रिलीज किया ये तो कम्प्लीटली डिफरेंट फील कर रही थी जैसे बाकी कंटेस्टेंट करते हैं, मतलब जिनके पास दो रिंग्स होती हैं। जोनी बिल्कुल ही जिंगलांग के पास पहुंच गया होता है। जिंगलांग अपनी स्वॉर्ड को जोनी की तरफ करती है, मतलब वुलिन की तरफ करती है। वुलिन उसे डोज कर लेता है। वुलिन सोच रहे होते तो कुछ ज़्यादा क्लोज था। जिंगलांग सोच रही होती है इंसान पावरफुल है। वुलिन पीछे होता है और सोच रहा होता है कुछ ज़्यादा पावरफुल फोर्स आ रही है इसकी स्वॉर्ड से, ऐसा लग रहा है मेरी बॉडी के अंदर घुसना चाहती है। मैं सिर्फ अपनी ब्लड लाइन पावर को यूज कर सकता हूँ इसकी स्वॉर्ड पावर को रोकने के लिए। जिंगलांग सोच रही होती है इसने एक्चुअली मेरी स्टार पावर को ब्लॉक कर दिया। इस इंसान का जो ड्रैगन क्लो है ये सच्ची मुझे बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। इस फिर वुलिन अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास को यूज करता है। वो सोच रहा होता है कि इसकी स्वॉर्ड पावर कुछ ज़्यादा खतरनाक है, मैं ऐसे केयरलेस नहीं हो सकता हूँ। जिंगलांग सोच रही होती है इसकी मार्शल सोल का तो कुछ लेना देना नहीं है ड्रैगन क्लोज के साथ। इसके पास ट्विन मार्शल सोल्स हैं क्या? चाहे जो मर्जी ट्रिक्स मेरे ऊपर यूज करे वो यूजलेस हैं। वो अपनी स्वॉर्ड को ऊपर की तरफ करती है और वह शायद ब्लू सिल्वर ग्रास को अपने कंट्रोल के अंदर ले आती है। वुलिन सोच रहा होता है क्या किस तरह की साउल स्किल है ये, मैं अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास को कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ। वो purple demon eye spiritual shock को यूज करता है, वेल मेंटल अटैक को। वो आगे तो देख के सोच रहा होता है कि मैं तो देख ही नहीं पा रहा हूँ क्लियरली, और इसकी जो स्टार लाइट है क्या ये मेंटल अटैक से भी इसे बचा सकती है। फिर ऐसे जिंगलांग जो ब्लू सिल्वर ग्रास के प्रोटेक्टिव बैरियर को तोड़ के आ रही होती है वो डायरेक्टली वुलिन के पास ही पहुंच जाती है। डिफरेंट डायरेक्शन से अटैक करने लगी होती है वुलिन की तरफ। शायद ये कुछ ज़्यादा फास्ट तरीके से मूव कर रही है, उसी वजह से काफ़ी ज़्यादा आफ्टर इमेजेस आप इमेजेस बन गई होती हैं। जिसे बोलते हैं ध्यान से, वुलिन बोलते हैं किस तरह का मूव है, मैं तो पता नहीं लगा पा रहा हूँ कि आ कहाँ से रही है। जो मेरी मार्शल सोल है वो भी पूरे तरीके से सप्रेस हो गई है इसकी मार्शल सोल से। वुलिन सोच रहा होता है कि मेरे पास और कोई चारा नहीं है, मुझे उस मूव को यूज़ करना पड़ेगा। वो अपनी स्पिरिचुअल पावर परसेप्शन को यूज़ करता है। वो सोच रहा होता है मैं कर सकता हूँ। उसका जो क्लोथ है वो एनर्जी से कवर हो जाता है। वैसे कंटिन्यूसली अपने क्लो से उसकी स्वॉर्ड को रोक रहा होता है। वो डायरेक्टली जिंगलांग को पकड़ने लग पड़ा होता है। जिंगलांग पीछे की तरफ मूव करती है, मतलब सोच रही होती है कि ज़रा बुरा नहीं है। बोलती ठीक है मैं भी सीरियस हो जाऊंगी, मैं देखना चाहती हूँ कि तुम इसे ब्लॉक कर सकते हो कि नहीं। काफ़ी ज़्यादा स्वॉर्ड्स को आगे की तरफ भेज रही होती है वुलिन की तरफ। ऐसे जैसे जिंगलांग ने बोला उसकी जो स्टार गॉड स्वॉर्ड थी वो काफ़ी ज़्यादा थाउजेंड ऑफ स्टार्स में कन्वर्ट हो गई और वुलिन की तरफ आ रही होती है। उसने वुलिन को घेर ही लिया होता है। वुलिन सोच रहा होता है ये बुरा है कुछ ज़्यादा ही यहाँ पे, जो मेरी ब्लू सिल्वर ग्रास है वो डिफ्लेक्ट नहीं कर सकती है इतनों को। अगर ऐसी बात है तो मैं वेल डायरेक्टली आगे की तरफ बढ़ूंगा। ऐसे टांग वुलिन जिंगलांग की स्टार एबिलिटी की तरफ डायरेक्ट ही दौड़ पड़ता है। काफी ज्यादा कट्स उसकी बॉडी में बन रहे होते हैं। जिंगलांग आगे तो देख के सोच रही होती है इंसान मरेगा अब। बोलती है कि ठीक है मैं तुम्हें फाइनल ब्लो देती हूँ। वुलिन आगे तो देख रहा होता है और अपने क्लोज से उसकी स्वॉर्ड को पकड़ लेता है। जिंगलांग बोलती है क्या ये सही नहीं है। फिर ऐसे जितने भी स्टार गॉड एनर्जी होती है जिसने टांग वुलिन को हिट किया होता है वो एक्सप्लोड कर जाती है और जो भी छोटे छोटे कट्स होते हैं वहाँ पे एक्सप्लोजन हो जाती है। फिर ऐसे ड्रैगन क्लो गायब हो जाता है और जॉनी पीछे उड़ के गिरता है। जिसी बोलते है वुलिन अनाउंसमेंट होती है कि कंपटीशन को रोको, कंपटीशन खत्म हो गया है। वुचोंगटियान वुलिन को पकड़ लेता है। जिसी बोलते है टीचर वो वुलिन ठीक है क्या? वुचोंगटियान बोलते है कोई भी डेंजर नहीं है इसकी जिंदगी को, मैं इसे वापस लेके जाता हूँ। जिंगलांग ऐसे नीचे पड़ी होती है और बोलती मतलब बैठी होती है और बोल रही होती है क्या वुलिन ठीक है? गुयू कुछ ज्यादा गुस्सा होती है, काम खराब लग रहा है गाइस। गुयू बोलती है मैं तुम्हें चैलेंज करूंगी। जिंगलांग उसकी तरफ देखती है और बोलती है कि मैं इसी के साथ फाइट करना चाहती थी तो इसलिए मैंने इंडिविजुअल कंपटीशन ज्वाइन किया, तो मैं टीम कंपटीशन में देखती हूँ मैं। गुयू बोलती है रुक जाओ। जिसी उसके हाथ को पकड़ लेता है और बोलता है कि ऐसे गुस्सा मत करो गुयू, अगर तुम ऐसे फाइट करोगे तो कुछ मीनिंग ही नहीं होगा अगर हम उन्हें फेयर मैच में नहीं लड़ेंगे उनके साथ। तो वुलिन बिल्कुल पास से गुजरा मतलब विक्ट्री से, तो तुम्हें पता लग गया होगा कि शर्क कितना स्ट्रॉन्ग है अभी। कोई वहां से चल पड़ती है। वुलिन मतलब जिजी बोल रहा होता है कि तुम्हारा मैच नहीं है अब, तुम कहाँ जा रहे हो? गुई बोलती है कि मैं नहीं लड़ूंगी, मैं वुलिन को देखने के लिए जा रही हूँ। वुलिन अपने आइज को ओपन करता है, उसे गुयू दिखाई देती है। गुयू बोलती है फाइनली तुम जाग गए हो, वो मत करो, तुम्हें रिकवर होने की जरूरत है। वुलिन बोलता है पर आफ्टरनून मैच का क्या हुआ? वो चोंगटियान बोलता है कि तुम्हें टेंशन नहीं लेनी है कंपटीशन की, इंतजार करो अपनी बॉडी की रिकवरी का। ये अच्छी बात है कि तुम्हारी जो सेल्फ हीलिंग एबिलिटी है वो स्ट्रॉन्ग है, इसी वजह से तुम्हारे जो वॉन्ड्स है वो काफी ज़्यादा जल्दी हील कर रहे हैं। क्या तुम किसी तरह की डिस्कम्फर्ट को फील कर रहे हो अभी? वुलिन बोलता है मुझे कोई भी पेन फील नहीं हो रही है, बस मुझे भूख लगी है। वो चोंगटियान बोलता है गुयू जाओ और इसे कुछ हाई प्रोटीन फूड लाओ। गुयू बोलती है ठीक है। जैसे ही गुयू ने सुना कि टांग वुलिन जल्दी ही रिकवर कर रहा है, गुयू को ज़्यादा खुश थी और वो खुशी खुशी जा रही थी खाना लाने के लिए। वो चोंगटियान बोलता है कि तुमने अच्छा किया आज, तुम्हारे पास एक्चुअली में चांस था जीतने का, पर ऐसी बात है ना कि उसने तुम्हें कुछ ज़्यादा अंडर एस्टिमेट कर दिया था। वुलिन बोलता है कि हाँ वो कुछ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी, अगर मेरा गोल्डन ड्रैगन क्लोन नहीं होता तो उसके सामने में कुछ होता ही नहीं। वो चोंगटियान बोलता है कि तुम्हारी जो परफॉर्मेंस थी वो ऑलरेडी कुछ ज़्यादा ग्रेट थी, पर अगर तुम अपनी परसेप्शन और कंट्रोल को सही तरीके से यूज़ करना चाहते हो तो तुम्हारे पास पावर बेस भी अच्छा होना चाहिए। जब तुम पूरी तरीके से रिकवर हो जाओगे मैं तुम्हें एक और टांग सेक्ट की टेक्निक को सिखाऊंगा। तुम्हें काफ़ी ज़्यादा कॉम्बैट टेक्निक्स को इंक्रीज करना है अगर तुम करना चाहते हो, मतलब फाइट के दौरान कुछ ना कुछ हो तुम्हारे पास, इसलिए। फिर ऐसे आफ्टरनून मैच में टांग वुलिन तो पार्टिसिपेट नहीं कर पाया, पर गुयू कुजा गुस्सा थी, वो एक ऐसी फोर्स बन गई थी जो रुक ही नहीं रही थी, कोई भी उसके सामने टिक ही नहीं पा रहा था। ऐसे टांग वुलिन हील कर रहा था अपनी मतलब अपने आप को खाना खा के, उसकी हीलिंग एबिलिटी भी काम कर रही थी, साथ में वो खाना भी खा रहा था। उसके जो फ्रेंड्स होते हैं वो खाना हिला रहे होते हैं और वो खाता ही जा रहा होता है। फिर ऐसे उसकी बॉडी पूरी तरह से रिकवर नहीं हुई थी। तो उसने चैनू के साथ डिस्कस किया और टांग वुलिन ने मतलब एक तरीके से हार मान ली जो लास्ट राउंड था ब्लैक स्मिथ कॉम्पिटिशन का उसमें। तभी जो वुलिन की सीनियर सिस्टर होती है वो जल्दी से वहाँ पे आ जाती है और बोलती है कि तुम ऑन पर्पस इंजर हुए ताकि तुम मेरे को चैंपियन बना दो। वुलिन बोलते नहीं, मेरी ओपोनेंट को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग थी मेरे से। बोल रही होती है अगर तुम खुशी खुशी खा रहे हो तो इसका मतलब तुम्हारी इंजरी ज़्यादा सीरियस नहीं होंगी। ये अच्छी बात है कि तुम ठीक हो, ध्यान देना फ्यूचर में। चैंपियनशिप को जीत गई है तो पैसा तुम्हारा है। वुलिन हंस रहा होता है बोलता है कि शुक्रिया सिस्टर। वो बोल रही होती है कि बस करो, तुम और क्या अच्छा खाना चाहते हो, मैं तुम्हारे लिए खरीद लूंगी। ऐसा लग रहा है कि तुम्हारे कुछ और गेस्ट वहाँ पे आ रहे हैं। वो इंसान आ जाता है, मतलब जायो। सीनियर सिस्टर बोल रही थी तुम, जायो बोल रहा होता है कि ये तो कुछ अच्छी स्मेल है, मतलब जायो ने जू सॉरी। वुलिन बोलते हैं जू लीजी आ जाओ खाते हैं साथ में। जू बोलते हैं मुझे माफ कर दो वुलिन, ये सब कुछ मेरी गलती है, अगर उस दिन मैं पैसा नहीं लाया होता तो ये चीज़ें होती नहीं, मतलब पैसा लाना भूला नहीं होता। तो जो मेरी बिग सिस्टर जिंगलान है वो एक्चुअल में काइंड पर्सन है, प्लीज़ ज़्यादा गुस्सा मत करना उनके ऊपर। वुलिन बोलते हैं ठीक है ये कॉम्पिटिशन ही था, मैं गुस्सा क्यों करूंगा, देखो कुछ भी सीरियस नहीं हुआ है मेरे साथ। जो बोल रहा होता है कि तुम ठीक हो, तुम्हारी इंजरीज इतनी ज़्यादा फास्ट तरीके से कैसे हील हो गई। जो सिस्टर जिंगलान की स्टार गॉड पावर है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, मैं काफ़ी ज़्यादा खाता हूँ इसलिए मेरी स्किन काफ़ी ज़्यादा टफ और थिक है नॉर्मल स्किन से, मतलब वुलिन ऐसा बोल रहा होता है। जो बोलता है तो तुम गुस्सा नहीं हो मेरे ऊपर। वुलिन बोल रहा होता है कि तुमने ऐसा नहीं बोला था कि हम भाई हैं, मैं कैसे अपने छोटे भाई के ऊपर गुस्सा कर सकता हूँ। जू ऐसे बोलता है बिग ब्रदर, मतलब ऐसे ही फ्रेंडली यूनियन, और वो दोनों साथ में खा रहे होते हैं। वुलिन बोलता है कि अपने बड़े भाई को फॉलो करो, तुम्हें काफ़ी ज़्यादा डिलीशियस खाना खिलाऊंगा मैं। जिंगलान मतलब वो सीनियर सिस्टर बोल रही होती है दोनों भूखे। फिर ऐसे जू को सडनली याद आ गया कि इसका पर्पस क्या था इस ट्रिप का। उसने अपनी साउल स्किल दिखाई जॉनी को। वो बोल रहा था ये लो मैं तुम्हारे लिए मीट बन देता हूँ। जॉनी बोलते तो कुछ टेस्टी है। ऐसे जो जू मीट बन दे रहा होता है वो टांग वुलिन खाता है और उसकी रिकवरी और ज़्यादा फास्ट हो जाती है। वुलिन और वू चोंगटियान साथ में बैठे होते हैं। वू चोंगटियान बोलता है तुम्हारी जो बॉडी है वो तुम्हारी मार्शल सोल के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तुम्हें अपनी मतलब मार्शल सोल के ऊपर कंट्रोल को भी इम्प्रूव करना पड़ेगा। अभी के लिए जो तुम्हारी मतलब बेस्ट सीक्रेट टांग सेक्ट की टेक्निक है तुम्हारे लिए वो कंट्रोलिंग क्रेन और कैप्चरिंग ड्रैगन है जो मैं तुम्हें सिखाने वाला हूँ। वुलिन बोलते हैं कंट्रोलिंग क्रेन कैप्चरिंग ड्रैगन। वो चोंगटियान बोलते हैं ये एक यूनिक कॉम्बिनेशन है ऑफेंस और डिफेंस का, ध्यान से देखो। वो अपने हाथ को उड़ाता है और एक मतलब बोतल टाइप को कंट्रोल कर रहा होता है, वो उसे उड़ा रहा होता है यहाँ पर। वो बोलता है ये कंट्रोलिंग क्रेन, मतलब एक तरीके से बोतल को अपने हाथ में पकड़ लेता है और उड़ा भी रहा होता है। वो बोलता है ये कैप्चरिंग ड्रैगन, मतलब कंट्रोलिंग क्रेन ये कि जिससे तुम अपने आप को मतलब किसी चीज़ को अपने तरफ पुल करते हो, और कैप्चरिंग ड्रैगन की तुम उसे अपने कंट्रोल के अंदर ला के उड़ा सकते हो। पहले ऑपोजिट हो गया, कंट्रोलिंग क्रेन ऐसा होना चाहिए था उड़ाने वाला और कैप्चरिंग ड्रैगन पकड़ने वाला, खींचने वाला सॉरी। वुलिन बोलता है वाओ ये टेक्निक्स ये तो अमेजिंग है, कंट्रोलिंग क्रेन और कैप्चरिंग ड्रैगन। वो चोंगटियान बोलता है अपनी सोल पावर को कंट्रोल करना जब प्रैक्टिस करना है, जब तुम इसे मास्टर कर लोगे तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा पावरफुल सोल स्किल्स हैं। अगर तुम सही तरीके से इन्हें मास्टर करोगे तो तुम एक तुम माउंटेन को भी मैनिपुलेट कर सकते हो, तुम खुद एक्सपीरियंस करोगे जब तुम अच्छे लेवल पे पहुंचोगे। वो वुलिन को ऐसे हवा में उड़ा रहा होता है। वुलिन बोलता है वाह मैं तो उड़ रहा हूँ। वुलिन ऐसे कुछ ज्यादा अमेज होता है। तभी वो चोंगटियान फिर से कुछ करता है। वुलिन बोलता है कि मेरी बॉडी तुम्हारी तरफ आ रही है, मतलब वो सोच रहा होता है कि मैं तो एस्केप ही नहीं कर पा रहा हूँ, इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग पुलिंग फोर्स। तो वो चोंगटियान अपनी मतलब फिस्ट को बंद कर लेता है। वुलिन बोलता है क्या मेरे को क्या मार पड़ने वाली है। वो अपनी आईज को क्लोज कर लेता है। वो बोलता है टीचर वो सॉरी, मतलब रुक जाओ। तब वो मतलब वो चोंगटियान रुक जाता है और बोलता है कि तुम्हें कैसा फील हुआ जब तुमने खुद ब खुद एक्सपीरियंस किया इसे। वुलिन बोलता है कि अजीब सा फील हुआ, ऐसा लग रहा है कि मैं खुद को मार रहा हूँ। वो सोच रहा होता है अगर मैं इस ट्रिक को लर्न कर लूँ और साथ में गोल्डन ड्रैगन क्लो है मेरा, तो जिंगलांग की पावर भी काफी नहीं होगी मेरे को हराने के लिए। चोंगटियान बोल रहा होता है कि नेक्स्ट मैं तुम्हें बेसिक सिखाता हूँ कंट्रोलिंग रेन के, तुम्हें याद करना पड़ेगा इन्हें। वुलिन बोलते हैं हाँ ठीक है मैं करूँगा, शुक्रिया टीचर वो। फिर ऐसे जो रूल्स थे टियान हाई अलायंस टूर्नामेंट के, जो पहले जो एलिमिनेशन राउंड थे उनके बाद जो बची थर्टी सिक्स टीम्स थी वो राउंड रॉबिन मैचअप में फाइट करेंगे। जो राउंड मतलब राउंड रॉबिन है वो चार ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता है, हर एक में नौ टीम्स होंगी जो एक दूसरे के साथ कम्पीट करेंगी। जिसी बोल रहा होता है कि हमारा गोल है कि हम आगे बढ़े एज अ चैंपियन। बुलिन बोल रहा था हाँ चलो करते हैं। तभी मैं वुचोंग टियान दिखाई देता है, मतलब टियान हाई स्टेडियम के बॉक्स सेवन का सीन। वुचोंग टियान और एक लड़की वहाँ पे खड़ी होती है, वो बोल रही होती है मैंने सिर्फ ऐसे मतलब हाँ ही की थी कि जिंगलांग थोड़ा बहुत करे चीज़ें कॉम्पिटिशन में, ये मैंने इसलिए की क्योंकि तुम्हारे डिसिपल्स पार्टिसिपेट कर रहे थे, क्या तुम जरा भी चिंता नहीं कर रही हो। वो शर्क अकेडमी की टीचर इंचार्ज होती है शैनी। वुचोंग टियान बोल रहा होता है कि मैं चिंता क्यों करूँ। शैनी बोलती है ऐसा लग रहा है कि तुम्हें मतलब कुछ ज़्यादा कॉन्फिडेंस है तुम्हारा उनके ऊपर। तो सोच रही होती है कि इंसान ज़रा भी चेंज नहीं हुआ है। वो बोल रही होती है कि ये बताओ मुझे, वो जो बच्चा था कल का उसके पास म्यूटेंट मार्शल सोल है। वुचोंग टियान बोलते हैं मैं भी श्योर नहीं हूँ, उसकी जो ब्लड लाइन वेरिएशन है उसका कुछ लेना देना नहीं है उसकी मार्शल सोल के साथ। मेरा फर्स्ट टाइम है मैं इस तरह की कोई चीज़ देख रहा हूँ। शैनी बोलती है कि तुम चाहते हो उसे अकेडमी लेके जाना और चाहते हो कि एल्डर्स पता लगाएं इसके बारे में। वुचोंग टियान बोलते हैं नहीं, अगर वो अटेंड करना चाहते हैं अकेडमी को तो उन्हें अपनी खुद की एबिलिटीज को यूज करके वहां पे पहुंचना पड़ेगा। शैनी बोल रही होती है क्या तुम अभी भी गुस्सा हो उनके ऊपर, एक्चुअली में सिचुएशन मतलब जैसा तुम सोच रहे हो वैसी नहीं थी। वुचोंग टियान बोल रहा होता है ज्यादा मत बोलो, मैं मतलब गुस्सा नहीं हूँ उनके ऊपर, अगर तुम जानना चाहते हो तो बात यह है कि मैं अपने आप को हेट करता हूँ, अब मैं सिर्फ चलता फिरता मुर्दा हूँ, मैं सिर्फ इसीलिए जी रहा हूँ ताकि मैं एक रास्ता फाइंड करूँ जिससे मैं उसे दोबारा लाइफ दे दूँ, जिंदा कर दूँ। शैनी बोल रही होती कि तुम कुछ ज़्यादा ही मतलब स्टबर्न हो, मानते नहीं हो बातों को, पर अगर तुम ऐसे नहीं होते तो तुम ऐसे इंसान होते नहीं जिसे लोंग बिन प्यार करती। जो मरी उसका नाम लोंग बिन था। कुछ किए शायद शौक वालों ने, किसी मिशन वगैरह में डेथ हुई हो शायद, ऐसा हो सकता है। वुचोंग टियान बोलते शैनी मैं टियांडाओ सिटी में गया था उसको मिलने के लिए कुछ दिन पहले, पर मैं ज़रा भी वर्दी नहीं हूँ अपने टीचर के लिए, मुझे कुछ ज़्यादा शर्म आ रही है अकेडमी में वापस जाने के लिए। शैनी बोलती तुम गलत बोल रहे हो, बात यह है जब तुम गए थे तुम्हारे टीचर कुछ ज़्यादा सैड थे। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अगर आपको नेक्स्ट देखना है तो वेट करो, तब तक के लिए सायोनारा।